नमस्कार बच्चों, प्रथम हिंदी भाषा कक्षा तीन, नाइन्थ लेसन, सोने की खान। अब आप पेज नंबर, अब आप पेज नंबर सत्तर निकालिए, सेवेंटी, पेज नंबर सेवेंटी निकालिए बच्चों। यहाँ पर देखिए फोर्थ बिट हमने फर्स्ट एंड थर्ड बिट कर दिया था, अब हम फोर्थ बिट करेंगे। यहाँ पर देखिए फोर्थ बिट, पाठांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पाठांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर आपको पैराग्राफ के जैसा दिया गया है, उसको पढ़कर आप क्वेश्चन दिए गए उसके आंसर्स लिखना है। यहाँ पर आपको संवाद के रूप में पैराग्राफ को दिया गया है। यहाँ पर देखिए बच्चों, पहला भोला, भोला का क्या संवाद है? महाराज जी, इसमें तो चांदी के सिक्के भरे हुए हैं, लीजिए संभालिए। संत कहते हैं, नहीं भोला, यह तुम्हारे परिश्रम का फल है और इस पर तुम्हारा ही अधिकार है। अब आप पेज नंबर सेवेंटी वन देखिए बच्चों। भोला, यह तो आपकी कृपा का फल है। संत, नहीं, भाग्य बनाने के लिए कर्म भी करना पड़ता है। कर्म करने पर ही फल प्राप्त होता है। इन सिक्कों से कोई काम धंधा शुरू करो, तुम्हारी गरीबी सदा के लिए मिट जाएगी, ऐसा संत कहते हैं। अभी आप यहाँ पर देखिए प्रश्न दिया गया है, किसमें चांदी के सिक्के भरे हुए थे। अब यहाँ से इसमें से ढूंढ के आपको लिखना है आंसर। किसमें चांदी के सिक्के भरे हुए थे? उत्तर है घड़े में। घड़े में चांदी के सिक्के भरे हुए थे। घड़े में चांदी के सिक्के भरे हुए थे। भोला को कुआँ खोदने पर एक घड़ा दिखाई दिया था ना, तो चांदी के सिक्के किसमें थे? घड़े में। दूसरा प्रश्न है, भाग्य बनाने के लिए क्या करना पड़ता है? भाग्य बनाने के लिए क्या करना पड़ता है? भाग्य बनाने के लिए कर्म करना पड़ता है। भाग्य बनाने के लिए कर्म करना पड़ता है। तीसरा प्रश्न है, फल कैसे प्राप्त होता है? फल कैसे प्राप्त होता है? फल मतलब यहाँ पर रिजल्ट, जो भी तुम काम करते उसका रिजल्ट।
कर्म करने पर ही फल प्राप्त होता है। कर्म मतलब काम, काम करने पर ही उसका रिजल्ट हमको मालूम पड़ता है। कर्म करने पर ही फल प्राप्त होता है। चौथा प्रश्न है, सिक्कों से किसकी गरीबी मिट जाएगी? सिक्कों से किसकी गरीबी मिट जाएगी? कौन गरीब था यहाँ पर? भोला। सिक्कों से भोला की गरीबी मिट जाएगी। सिक्कों से भोला की गरीबी मिट जाएगी। बच्चों, अब आप page number seventy one seventy one को रीडर में लिखिए। धन्यवाद।